Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. आज हम इस वीडियो में PRIVATIZATION को डिस्कस करेंगे। ये जो आपका टॉपिक है जून 2016 में आया हुआ है, IGNOU एग्ज़ाम में 12 marks में आया है, जिसमें आपसे PRIVATIZATION पूछा है, उसके एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस पूछे गए हैं। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं इस सब्जेक्ट की और अदर सब्जेक्ट की वीडियोस नहीं देखी हैं तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से क्लिक करके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। The transfer of ownership, property or business from the government to the private sector is termed as privatization. जब गवर्नमेंट सेक्टर से, ठीक है, कोई भी ओनरशिप या प्रॉपर्टी या बिजनेस ट्रांसफ़र होता है किसकी तरफ, प्राइवेट सेक्टर की तरफ, ठीक है, वहाँ से गवर्नमेंट का अधिकार हट जाता है, अब किसके अंडर में आ जाती है वो, प्राइवेट सेक्टर के अंडर में आ जाती है, तो उस चीज़ को क्या बोला जाता है, PRIVATIZATION बोला जाता है। ठीक है, PRIVATIZATION is considered to be bring more efficiency and objectivity to the company, something that a government company is not concerned about. तो जो PRIVATIZATION है वो एक कंपनी के अंदर, ठीक है, क्या लेके आती है, मोर एफिशिएंसी लेके आती है, ऑब्जेक्टिविटी लेके आती है। कोई गोल होता है ऐसा जो चीज़ किसके अंदर नहीं होती, गवर्नमेंट कंपनी के अंडर में नहीं होती, इसलिए उन चीज़ों को क्या करना पड़ता है, PRIVATIZATION करना पड़ता है। ठीक है, कि कोई ऐसी प्रॉपर्टी है गवर्नमेंट की या बिजनेस है जो काफ़ी टाइम लॉस में चल रहा है, ठीक है, गवर्नमेंट उससे उसको रिकवर नहीं कर पा रही है, तो गवर्नमेंट उस चीज़ को किसके हाथों में दे देती है, प्राइवेट सेक्टर के हाथों में दे देती है। ठीक है, उस पर से गवर्नमेंट का अधिकार हट जाता है, किसके अंडर में चला जाता है, प्राइवेट सेक्टर के अंडर में। ठीक है, जैसे इलेक्ट्रिसिटी का हम एग्जांपल ले सकते हैं, पहले वो गवर्नमेंट के अंडर थी, लेकिन अब क्या है, वो प्राइवेट सेक्टर के अंडर में है। India went for privatization in historic reform budget of 1991। ठीक है, हिस्टोरिक रिफॉर्म बजट कब हुए थे, 1991 में। ठीक है, मतलब रिफॉर्म हुए थे जिसे नाम दिया गया था न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी या एलपीजी पॉलिसी। एल फॉर क्या था, liberalisation, P for privatization and G for globalization. ठीक है, ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा कि एलपीजी क्या था। ठीक है, इनके बारे में डिटेल में जो न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी थी 1991 में जब इंट्रोड्यूस किए थे, रिफॉर्म हुए थे 1991 के, उसमें न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी लाई गई थी। ठीक है, जिसमें ये तीनों चीज़ इंट्रोड्यूस की गई थी, जिसमें एक PRIVATIZATION भी था। अब एडवांटेजेस क्या होती है PRIVATIZATION की, इम्प्रूव्ड एफिशिएंसी। ठीक है, एफिशिएंसी क्या होती है, अगर कोई गवर्नमेंट सेक्टर प्राइवेट सेक्टर में ट्रांसफ़र हो जाता है, ठीक है, कोई भी बिजनेस है जो गवर्नमेंट से प्राइवेट में आ गया है, तो जो उसकी एफिशिएंसी है वो इम्प्रूव होती है। The main argument for privatization is that private company have a profit incentive to cut cost and be more efficient.
तो जो मेन आर्ग्यूमेंट है PRIVATIZATION के साथ क्या है कि जो प्राइवेट कंपनी होती हैं, ठीक है, उनका मेन मोटिव क्या होता है कि भाई प्रॉफिट अर्न करना, और वो प्रॉफिट अर्न कैसे करती है, अपनी कॉस्ट कट करके, ठीक है, और वो एफिशिएंट भी होती है और वो कोट अपनी कॉस्ट भी कट कर लेते हैं, मतलब कम लागत में वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट भी कमाते हैं, ठीक है, और एफिशिएंसी भी उनकी उससे इम्प्रूव होती है। If you work for a government industry, managers do not usually share in any profit. अब कोई भी मैनेजर है, ठीक है, जो गवर्नमेंट इंडस्ट्री को रन करा तो उसका कोई शेयर नहीं होता प्रॉफिट में, ठीक है, तो इसलिए वो लोग इतना ध्यान भी नहीं देते हैं कि भाई एफिशिएंसी इंप्रूव हो। लेकिन PRIVATIZATION में क्या होता है, इंसेंटिव होता है प्रॉफिट का कि भाई आप अगर काम करोगे, ठीक है, ज़्यादा तो आपको प्रॉफिट में भी शेयर मिलता है, ठीक है, जैसे इंसेंटिव बेस होती हैं, सैलरी के साथ आपको इंसेंटिव भी दिया जाता है, तो उससे क्या होती है, आपकी एफिशिएंसी भी इम्प्रूव होती है, कंपनी को भी प्रॉफिट होता है। However, private firm is interested in making a profit and so it more likely to cut cost and be efficient. ठीक है, तो भाई मैंने आपको भी बताया कि भाई प्राइवेट का फर्म का मेन इंटरेस्ट क्या होता है कि भाई प्रॉफिट अर्न करना, तो वो सबसे ज़्यादा काम क्या करती है भाई, वो कॉस्ट को क्या करती है, अपने कम करती है और एफिशिएंट बनाती है अपने आप को। इम्प्रूव सर्विस क्वालिटी, अब सर्विस क्वालिटी इम्प्रूव हो जाती है, कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर अगर गवर्नमेंट बिजनेस किसके अंडर में आ गया, प्राइवेट सेक्टर के अंडर में आ गया। A number of survey have indicated that public official believe service quality was better after PRIVATIZATION. ठीक है, सर्वे किया गया है, काफ़ी सर्वे किया गया है, जिससे ये पता चला पता चला है कि PRIVATIZATION होने के बाद की जो सर्विस की क्वालिटी है वो इम्प्रूव हो गई। जैसे हम इलेक्ट्रिसिटी का एग्जांपल ले लेते हैं कि पहले जब क्या थे, गवर्नमेंट के अंडर में थी इलेक्ट्रिसिटी, तो मतलब जो लाइट इलेक्ट्रिसिटी थी वो बहुत जाती थी, ठीक है, लेकिन पावर बहुत कट होती थी। लेकिन अब जब से PRIVATIZATION हुआ है तो जो पावर है वो कम कट होती है, ठीक है ना, अगर जाती भी है पावर तो जल्दी आ जाती है। Increase competition, PRIVATIZATION will also increase competition in the market. ठीक है, PRIVATIZATION ने क्या इंक्रीज कर दिया, मार्केट के अंदर कंपटीशन ले आ गई, काफ़ी सारी कंपनीज आ गई हैं, ठीक है, जो एक दूसरे को क्या करती है, कंपटीशन देती हैं, जो consequently they this has to improve to be very beneficial to consumer. और ये बेनिफिट किसके लिए, कंज्यूमर के लिए है भाई, उनको वैरायटी वैरायटी के प्रोडक्ट्स मिलते हैं, ठीक है। Healthy competitiveness in an economy will push efficiency and performance. और जब हेल्दी कंपटीशन होता है एक इकॉनमी के अंदर, ठीक है, तो वो उसको किसकी तरफ लेके जाती है, एफिशिएंसी की तरफ, ठीक है, और अच्छी परफॉर्मेंस होती है। Long term goals in public company at times the government can only think about the upcoming election. ठीक है, अब अगर पब्लिक कंपनी है मीन्स गवर्नमेंट कंपनी है तो गवर्नमेंट किस टाइम पे सोचती है उसके बारे में जब इलेक्शन आने होते हैं, ठीक है। So all their goal may be short term, तो उनका जो गोल है वो सिर्फ शॉर्ट टर्म होता है कि भाई इलेक्शन आ गए, इलेक्शन आने वाले हैं तो हम कुछ अच्छा करते हैं तो हमें वोट मिल जाएँगे, ठीक है। But private company does not have such restriction, लेकिन प्राइवेट कंपनी का ऐसे कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होती, उनके लॉन्ग टर्म गोल होता है, एम्बिशन होता है, ठीक है। तो वो उस कंपनी को राइट डायरेक्शन में लेके जाता है कि भाई जिससे जो कंपनी है वो अच्छी चले, ठीक है। अब डिसएडवांटेजेस क्या हैं? Privatization create divide a society. अब privatization क्या करती है, सोसाइटी को डिवाइड कर देती है पुअर और रिच में। कैसे? Public services are important to meet everyone basic need. अब जो पब्लिक सर्विसेज है मतलब जो गवर्नमेंट प्रोवाइड कर रही है, उनका जो मेन मोटिव होता है वो क्या होता है कि भाई कम्युनिटी की जो बेसिक नीड है उसको ध्यान में रखना। लेकिन जो privatization है वो एनकरेज करती है सिर्फ केवल किनको ज़्यादा, रिच पीपल को, क्योंकि जो उनको ज़्यादा पे कर सकते हैं, ठीक है। तो वो ऐसी सर्विसेज आउट करते हैं जिनको ज़्यादा से ज़्यादा उनको पे, मतलब ऐसी सर्विसेज को उठाते हैं जो भाई रिच पीपल क्या कर सकें, पे कर सकें। भाई गरीब आदमी तो नहीं दे पाएगा अगर वो ज़्यादा कॉस्टली चीज़ होगी, ठीक है, एक्सपेंसिव चीज़ होगी, तो वो ज़्यादा किसके बारे में सोचते हैं, रिच पीपल के बारे में, क्योंकि भाई उनका मेन मोटिव क्या है, प्रॉफिट कमाना। तो जहाँ से उन्हें प्रॉफिट मिलेगा तो वो वही गुड का क्या करेंगे, प्रोडक्शन करेंगे। This lead to division making it harder to provide excellent public services for everyone, ठीक है। तो ये किस तरफ ले जाता है, डिवीजन की तरफ ले जाता है। तो एक्सीलेंट पब्लिक सर्विस प्रोवाइड करना यहाँ पे क्या हो जाता है, privatization में हार्डर हो जाता है, ठीक है। Profit, private company do not have any goal other than to maximise profit. ये हम भाई पढ़ चुके हैं कि भाई उनका मेन मोटिव क्या होता है कि भाई हमें प्रॉफिट मैक्सिमाइज करना है अपना। अब private company will serve needs to those who are most willing to pay. तो प्राइवेट कंपनी भाई उनके लिए ही ज़्यादा सर्व करेगी, ज़्यादा सर्विसेज गुड और प्रोवाइड करेगी जो भाई ज़्यादा उनको दे सकते हैं पैसा, as oppose to the need of the majority and thus anti democratic. तो हम इनको बोल देते हैं कि वो काफ़ी मेजोरिटी लोगों के पीछे के अपोज हो जाती है कि भाई जो पुअर पीपल है वो उनके क्या हो जाएँगे अपोज, और ये किस तरीके का हो जाता है, एंटी डेमोक्रेटिक हो जाता है कि भाई ये सबके लिए प्रोवाइड नहीं कर रही है, किसके प्रोवाइड कर रहे हैं, जो सिर्फ इनको पैसा दे सकता है। अच्छा, इंफीरियर क्वालिटी प्रोडक्ट्स, ठीक है, इन्फीरियर मतलब घटिया क्वालिटी के प्रोडक्ट्स आने लगते हैं। Private for profit company might cut corners on providing quality good and services in order to maximise profit. अब क्या करने लगती है, अब कहीं प्राइवेट कंपनी भाई जब सर्विसेज और गुड वो प्रोवाइड करते हैं, ठीक है, लेकिन धीरे धीरे जब उनके मार्केट में बनने लग जाती है, उनकी गुडविल बन जाती है, तो वो क्या करने लगते हैं, अपना प्रॉफिट मैक्सिमाइज़ करने के लिए जो क्वालिटी है प्रोडक्ट की वो क्या कर देते हैं, घटिया कर देते हैं, ठीक है।
अपने प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करने के लिए। रिड्यूस वेजेस एंड बेनिफिट्स अब जब प्राइवेट कंपनी आती है, कोई कंपनी थी जो गवर्नमेंट के अंडर में थी, लेकिन अब वो प्राइवेट सेक्टर के अंडर में आ गई है तो प्राइवेट कंपनी क्या कर देती हैं? वर्कर के वेजेस रिड्यूस कर देती हैं और जो भी उनको बेनिफिट्स गवर्नमेंट प्रोवाइड कर देती है, वो कम कर देती हैं, ठीक है? तो जो लोकल इकॉनमी है, उसको हर्ट होता है। Overall stability of middle and working class community, ठीक है? तो किसको हर्ट होती है ज़्यादा? लोकल इकॉनमी जो है, ठीक है? जो छोटे तबके के लोग हैं, उनका जो मिडिल क्लास लोग हैं, उनको सबसे ज़्यादा यहाँ पे क्या होता है? हर्ट होता है, ठीक है? आई होप आपको ये जो टॉपिक है वो क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो like it, share it and subscribe my channel. Thank you.